नमस्कार, आप देख रहे हैं Naman Satya News और मैं हूं आपके साथ राहुल शुक्ला। 10 अगस्त 2021 को देश की सर्वोच्च न्यायालय यानी कि Supreme Court ने एक आदेश पारित किया था, जिसमें Supreme Court ने कहा था कि अब देश की कोई भी राज्य सरकार किसी भी नेता, मंत्री या फिर किसी अन्य व्यक्ति का मुकदमा अपने हिसाब से वापस नहीं कर सकेगी। इसके साथ ही Supreme Court ने अपने आदेश में यह भी कहा था कि अब जो भी मामले वापस होंगे वो बिना उच्च न्यायालय के हस्तक्षेप के वापस नहीं होंगे, यानी कि पूरी तरीके से राज्य सरकार के पास जो मुकदमे वापस, वापस लेने के जो पावर थी वो कहीं ना कहीं Supreme Court ने छीन ली थी। बहरहाल इन सबसे हटके बात करते हैं, साल 2013 ये मुजफ्फरनगर दंगा तो आपको याद ही होगा, क्योंकि उस दौरान uttar pradesh के जो मेरठ जोन है उसके 5 जिलों में काफी आक्रोश देखा गया था और उस दौरान सरकार ने, जो राज्य सरकार थी uttar pradesh की, उसने 6,869 लोगों को इस मामले में आरोपी माना था। इसके साथ ही 510 लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया था, जिसमें जो uttar pradesh सरकार है उसने इस मामले में अब तक 175 लोगों के खिलाफ चार्जशीट दाखिल कर दी है। यानी कि पुलिस ने इस मामले में जो 510 लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज था उसमें 175 लोगों के खिलाफ चार्जशीट दाखिल कर दी। इसके साथ ही 165 मामलों में पुलिस ने अब तक फाइनल रिपोर्ट लगा दी है। वहीं 175 और मामले ऐसे थे जिनमें आरोप साबित नहीं हो सका था। इन्हीं सब के बीच uttar pradesh सरकार ने 77 मामलों को निरस्त कर दिया है, जबकि ये जो 77 मामले निरस्त किए गए हैं ये बेहद ही गंभीर हैं, जो कि धारा तीन सौ संतानवे के तहत, आ, इसमें रखे गए थे, जिनमें उम्र कैद की सजा तक का प्रावधान है, यानी कि डकैती तक के मामले इन 77 मामलों में दर्ज हैं। ऐसे में जो Supreme Court की तरफ से न्याय न्याय मित्र नियुक्त किए गए vijay hansaria, उन्होंने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि uttar pradesh सरकार ने सीआरपीसी 321 का, आ, के तहत जो मामले हैं 77 मामले, उनको वापस ले लिया और इसमें, आ, कोई बात भी uttar pradesh सरकार ने स्पष्ट नहीं बताई। वहीं दूसरी तरफ uttar pradesh सरकार की तरफ से ये बात कही गई है, जब 77 मामले वापस लिए गए तो उसमें कहा गया कि uttar pradesh सरकार ने बहुत छानबीन करने के बाद, बहुत जांच पड़ताल करने के बाद सरकार को लगा कि अब ये मुकदमे वापस कर लेने चाहिए और उसके बाद uttar pradesh सरकार ने सीआरपीसी 321 के तहत मुकदमे वापस कर लिए। ऐसे में vijay hansaria ने Supreme Court में कहा है कि वो जो जिस तरीके से उन्होंने आदेश पारित किया और कहा था कि उच्च न्यायालय के बिना कोई भी सरकार, कोई भी राज्य सरकार मुकदमा वापस नहीं ले सकती, ऐसे में vijay hansaria ने Supreme Court में कहा है कि अब Supreme Court को अपने ही दिए हुए आदेश को सीआरपीसी 401 के तहत इन 77 मामलों की दोबारा जांच करनी चाहिए और इसके साथ ही इन मामलों का पूरी तरीके से परीक्षण करने के बाद कोई फैसला लेना चाहिए। आपको बता दें कि ऐसा पहली बार नहीं है जब किसी राज्य सरकार ने आ, कोई भी मुकदमा वापस लिया हो। ये vijay hansaria ने कुछ आंकड़े पेश किए हैं, ग्राफिक्स के जरिए मैं आपको समझा रहा हूं। ये देखिए, vijay hansaria ने कहा कि uttar pradesh सरकार ने जिस तरीके से जो 77 मामले लिए हैं, ऐसा नहीं है कि ये पहली बार किसी सरकार ने केस वापस लिए हों। हालांकि मामला इसलिए बनता है क्योंकि जो Supreme Court ने आदेश पारित किए थे उसके खिलाफ कहीं सरकार ने जाकर 77 केस वापस लिए। ऐसे में हंसरा जो हंसारिया हैं, vijay hansaria जो न्यायमित्र, न्यायमित्र नियुक्त किए गए हैं, उन्होंने कहा कि कर्नाटक सरकार ने 62 केस वापस लिए, तमिलनाडु ने 4 केस वापस लिए और तेलंगाना ने 14 केस। वहीं केरल के मामले में उन्होंने कहा कि 36 केस मामले इन सरकारों ने वापस लिए हैं। इसके साथ ही vijay hansaria ने कहा कि ये वो सरकारें हैं जिन्होंने बिना कोर्ट को बताए, आ, ये केस वापस ले लिए। बहरहाल अब मैं आपको बता देता हूं कि जिस तरीके से Supreme Court ने जो आदेश पारित किया था, ऐसे में vijay hansaria ने जिस तरीके से अपनी रिपोर्ट Supreme Court में दाखिल की है, वो कहीं ना कहीं अब uttar pradesh सरकार को झटका दे सकती है, क्योंकि सीआरपीसी 401 के तहत अब इन 77 मामलों की भी जांच Supreme Court अपनी निगरानी में या फिर उच्च न्यायालय की निगरानी में करवा सकता है और उसके बाद ही शायद ऐसा हो कि ये जो मामले जो निरस्त कर दिए गए हैं इनको दोबारा से एक्टिव कर दिया जाए। फिलहाल आपको अगर हमारी ये वीडियो पसंद आ रही है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही कमेंट करके बताएं कि आपको हमारा Naman Satya News कैसा लग रहा है। इसके साथ ही आप हमारी वेबसाइट www.namansatya.com पर भी विजिट कर सकते हैं और देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें आप वहां से देख सकते हैं। फिलहाल हमें दीजिए इजाजत, फिर अगले किसी मुद्दे पर आपके बीच होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।